नहीं रहे गया के हरदिल अजीज समाजसेवी शदीद खान। heart attack से हुई मौत, कैंसर से ग्रसित थे शदीद खान। शदीद खान के निधन पर टूटी मजहब की दीवार, निकले हर आंखों से आंसू। गया जिले के Magadh University थाना अंतर्गत Syeddih गांव के रहने वाले हरदिल अजीज समाज सेवी शदीद खान अब इस दुनिया में नहीं रहे। हृदय गति रुकने के कारण शदीद खान की मौत हो गई है। उनकी मौत की खबर सुनते ही न केवल परिजनों और रिश्तेदारों बल्कि इलाके के लोगों में गहरी मायूसी छा गई है। बताया जाता है कि शदीद साहब कैंसर रोग से ग्रसित थे, उनका इलाज चल रहा था। इसी बीच बीती रात heart attack से उनका निधन हो गया। रविवार को उनका पार्थिव शरीर गांव लाया गया, जहां हजारों की संख्या में सभी समुदाय के लोग अपनी संवेदना देने पहुंचे। इस मौके पर उनके करीबी तौसीफुर रहमान ने रोते हुए कहा कि शदीद खान साहब सामाजिक व्यक्ति थे, अपने जीवन काल में सभी लोगों की मदद किया करते थे। वे किसी खास कौम के लिए नहीं बल्कि सभी समुदाय के मददगार थे। वहीं मरहूम शदीद साहब के छोटे भाई डॉक्टर मोहम्मद जफीर खान ने बताया कि वे कैंसर रोग से पीड़ित थे, उनका इलाज चल रहा था। अचानक हृदय गति रुकने के कारण उनकी मौत हो गई, जिससे परिजनों में दुख का माहौल है। उन्होंने कहा कि उनका एक पुत्र है जिसके सर से पिता का साया उठ गया। हम लोगों से भी कहेंगे कि उनके पुत्र की मदद करें। जिस तरह से शदीद खान साहब ने लोगों की मदद की, वह अपने आप में एक मिसाल है। समाज के सभी वर्ग के लोगों को साथ लेकर चलने का कार्य करते थे। उनकी मौत से पूरे क्षेत्र में मातम का माहौल है, लोग दुखी है। India news viral Bihar Jharkhand के लिए गया से प्रदीप रंजन की रिपोर्ट।
इनका नाम शदीद खां था और यहाँ जहाँ आप लोग खड़े हैं इस गांव का नाम Syeddih है, जो मगध विश्वविद्यालय थाना के अंतर्गत पड़ता है। जैसे ही इनकी मौत की खबर मिली, पूरे इलाके में कल से गम की लहर दौड़ गई है। और जैसा कि आप तमाम लोग देख रहे हैं, किसी भी समुदाय के लोग, हिंदू मुसलमान सारे लोग, ये एक ऐसे सामाजिक कार्यकर्ता थे, सामाजिक योद्धा इनको नाम देंगे हम। और ये हमारा पर्सनली नुकसान भी बहुत बड़ा नुकसान है।
कल से हम भी यही हैं गया से, लगातार रात में इनके छोटे भाई हैं ज़फ़ीर, इनसे बात हुई नौ बजे रात में। इन्होंने बताया कि डॉक्टर ने छोड़ दिया है और उन्नीस तारीख को फिर रांची बुलाया है। डोभी पार कर रहे हैं तौसीफ भैया। कल जुमा था, हम यहीं गांव पर अपने आए हुए थे, मेरा गांव है निस्खा। नहा धो के सोचा कि जाएंगे, मुलाकात करेंगे, एक घंटा बैठ के बात करेंगे। मालूम हुआ कि उनका death हो गया, हमसे भी मुलाकात नहीं हो पाई। पूरा इलाका रो रहा है। इनका बहुत बड़ा कारनामा ये है कि लोग बिजनेस करने के लिए, व्यापार करने के लिए मार्केट खोजते हैं, दुकान खोजते हैं कि बाजार में हो। इस आदमी ने इस जंगल में कर दिखाया कि व्यापार अपने स्वभाव से कैसे किया जाता है।
भाई हुए। हमारा नाम मोहम्मद ज़फ़ीर है, डॉक्टर मोहम्मद ज़फ़ीर से नाम जाना जाता है। और हमारा यही है कि हमारा एक छोटा भतीजा है, उसके लिए अब सर का साया नहीं है, बस सर का साया नहीं। हमारा जहाँ तक होता है हम कर रहे हैं, और थोड़ा सा उनके सर पे बकाया वगैरह या और भी कुछ हो अदरवाइज़ उसके लिए फ़ैसला दी जाए और करना चाहिए। थोड़ा सा मामा
कैसे उनकी उनकी मौत कैसे?
उन heart attack हुआ, कैंसर पेशेंट थे।
कितनी उम्र थी उनकी?
उनकी उम्र थी आधार कार्ड से फोर्टी टू थी।
ताज़ा खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।